Hello everyone, welcome back to Craft and Food. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ खजा यानी कि फेनी की रेसिपी। ये हमारे प्रभु जगन्नाथ के पास पुरी में प्रसाद में लगा जाता है और छप्पन भोगों में से एक गिना जाता है। वहाँ पे आपको ये वाला फेनी यानी कि खजा आसानी से मिल जाता है। ये बहुत ही मीठा है और बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही करारा है। तो आप इसको मैं कैसे बनाती हूँ आप देखिए स्टेप बाय स्टेप, बिल्कुल वीडियो को स्किप मत करिएगा। तो अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए एंड लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे एक बोल लिया हुआ है और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो कप यानी कि 300 ग्राम maida और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ वन फोर टी स्पून जितना नमक। तो मैंने मेजरमेंट के लिए सेम कटोरी यूज किया हुआ है, आप मेजरमेंट कप भी यूज कर सकते हैं। आप सोचते होंगे कि यहाँ पे मीठा तो बना रहे हैं, नमक क्यों ऐड कर रहे हैं। नमक ऐड करने से क्या होगा, जो मीठा हम बना रहे हैं ना तो इसका एक बैलेंस हो जाएगा और मीठा ज़्यादा नहीं लगेगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा ज़्यादा मीठा लगता है। नमक देने से ये बहुत ही बैलेंस हो जाता है और अच्छे से टेस्ट आता है। देन मैंने यहाँ पे ऐड कर रही हूँ वेजिटेबल, चार से पाँच बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे वेजिटेबल ऑयल ऐड करा हुआ है। आप ध्यान रखिएगा जब आप तेल ऐड करते हैं बिल्कुल बिना स्मेल वाला तेल ही ऐड करिएगा। हम इसको अच्छे से हाथ की मदद से मिक्स कर लेंगे और इसमें हाथ से ऐसे मुट्ठी करके देखेंगे, अगर ये ऐसे मुट्ठी में आ जाता है तो हमारा खास्ता जो है ये बहुत ही अच्छा हो गया है। अभी इस स्टेज पे हम इसमें क्या करेंगे, पानी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे करीबन एक कप पानी लिया हुआ है और इसको मैंने थोड़ा थोड़ा करके ऐड करके डो बनाया हुआ है। ज़्यादा गीला नहीं करना है, ज़्यादा हार्ड भी नहीं करना है, बस नॉर्मल वाला डो बनाना है। अगर आप नॉर्मल वाला नहीं बनाते हैं, हार्ड बना देते हैं तो बेलने के टाइम हमको आसानी नहीं होगा। तो अभी देखिए मेरा डो जो है बन के रेडी हो गया है और इस थोड़ा सा हार्ड बना है और थोड़ा सा ये स्मूथ वाला भी बना है। तो अभी इस स्टेज पे हम इसको अच्छे से मसल के 10 से 15 मिनट यानी कि 15-20 मिनट के लिए हम इसको रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। अभी चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। यहाँ पे मैं बना रही हूँ syrup. शुगर syrup बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप जितना चीनी लिया हुआ है और एक कप वाटर लिया हुआ है। तो आप मेजरमेंट के लिए एक कटोरी यूज करिएगा। एक कटोरी में मैंने दो कप चीनी एंड वन कप मैंने वहाँ पे पानी ऐड करा हुआ है। हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाई फ्लेम पे और यहाँ पे चार से पाँच मैंने ealichi ऐड करा हुआ है ताकि फ्लेवर जो है बहुत ही अच्छे से आए। और इसमें हम अच्छे से इसको उबालने के लिए छोड़ देंगे। और अभी मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ नम lemon juice. lemon juice मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून ऐड करा हुआ। देन इसको हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने lemon juice इसलिए ऐड करा हुआ है क्योंकि ये थोड़ा हार्ड बनेगा सीरा। तो lemon juice ऐड करने से क्या होगा, इसका थोड़ा सा बैलेंस हो जाएगा और साइड में जो हार्ड होके लगता है ना तो एकदम चीनी बैठ जाता है, जब ठंडा होता है वो नहीं होगा। तो अभी देखिए हाई फ्लेम पे मैं इसको बॉईल कर रही हूँ। अभी चेक कर रही हूँ कि एक तरह है कि नहीं। तो अभी ये नहीं हो रहा है, इसका मतलब सीरा और थोड़ा सा कुक होगा। तो इसको दोबारा मैंने पाँच दस मिनट के लिए बॉईल होना के लिए छोड़ दिया था। अब यहाँ पे देखिए एक तरह आ रहा है, यानी कि सीरा जो है बन के रेडी हो गया है। हम इसको साइड कर लेंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पे देखिए मेरा डो जो है बीस मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ ये कितना सॉफ्ट हो गया है। अभी इस स्टेज पे हम इसको सारे के सारे जो है रोटी के साइज़ में जो है गोला बना लेंगे। ध्यान रखिए ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है, जैसे हम नॉर्मल चपाती बनाते हैं ना उसी टाइप का बनाना है। अभी सारे गोला को मैं बना के रख दी हूँ साइड में। अभी चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। मैंने यहाँ पे लिया हुआ है डस्ट डस्ट करा हुआ है maida और इसको हम बेलन के सहायता से जैसे चपाती बनाते हैं ना उसी टाइप का बनाएँगे। ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे, इसको थोड़ा सा हल्का पतला करेंगे। और सेम प्रोसेस में मैंने सारा जो है चपाती बना के रेडी कर दूँगी। यहाँ पे देखिए सारा चपाती मेरा बन के रेडी हो गया है। आप इसको ध्यान से बनाइएगा, ज़्यादा मोटा नहीं करिएगा, थोड़ा सा पतला रखिएगा और सेम मेजरमेंट यानी सेम शेप में ही सारा बनाने के लिए ट्राई करिएगा। और यहाँ पे मैं अभी ले रही हूँ एक रोटी, उसके ऊपर मैं ग्रीस कर रही हूँ ऑयल से, आप ध्यान से और अच्छे से ग्रीस करना है चारों तरफ। देन इसके ऊपर मैं डस्ट करूँगी अभी maida. Maida को हम इसमें डस्ट करेंगे ताकि हमारा जो है खाजा वो बहुत ही अच्छा अच्छा बने और करारा बने और थोड़ा सा जैसे लेयर होता है ना वो लेयर अच्छा से आ जाए। यहाँ पे डस्ट करने के बाद मैं दोबारा इसके ऊपर एक रोटी दूँगी, फिर इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करूँगी। देन इसके ऊपर फिर से maida डस्ट करूँगी, फिर दोबारा एक रोटी दूँगी, उसके ऊपर भी ऑयल लगाऊँगी एंड उसके ऊपर भी maida डस्ट करूँगी। ऐसा मैंने पांच लेयर बनाया हुआ है, यानी कि पांच रोटी से बनाया हुआ है। तो ये देने से क्या होता है, तेल एंड maida देने से ये चिपकता नहीं है आप एक दूसरे के साथ, और ये जब हम इसको छानते हैं ना लेयर एकदम उभर से उभर करके आएगा। तो अभी देखिए ये मेरा ग्रीस करने के बाद मैं यहाँ पे दोबारा से ऐड कर रही हूँ maida. अभी हम इसको क्या करेंगे, पांच रोटी का मैंने ऐसे लेयर करके बना दिया था। जहाँ पे देखिएगा थोड़ा सा चिपक जाएगा वहाँ पे थोड़ा सा आप ऐसे हाथ के मदद से निकाल के वहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके maida इसमें डस्ट करिएगा। देन अभी इसका हम बनाएंगे, रोल करेंगे। हाथ के थोड़ा सा दोनों हाथ के मदद से हम इसको अच्छे से रोल करेंगे। ध्यान से करिएगा, नहीं तो क्या होगा ना ये खुल जाता है। तो इसको अच्छे से हम इसे रोल कर लेंगे। रोल करने के बाद देखिए जो ये जो नीचे वाला साइड निकल जा रहा है ना, इसमें हम इसको अच्छे से निकालेंगे। और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी अभी पानी। पानी ऐड करने से क्या होगा, maida के maida एकदम चिपक के रहेगा, जब हम छानेंगे ये निकलेगा नहीं। तो जो जितना भी ऐसा खुला हुआ है लास्ट में, इसमें हम थोड़ा सा पानी देके इसको अच्छे से चिपक चिपका लेंगे।
और इसके ऊपर जो अंदर वाला पार्ट है, इसमें भी मैं थोड़ा सा ऐड करूँगी पानी एंड इसको ऐसे ही चिपका लूँगी। ताकि क्या होगा, ये बिल्कुल बेलते टाइम भी नहीं खुलेगा और छानने के टाइम भी नहीं खुलेगा, लेयरिंग जो है बहुत ही अच्छे से आएगा। और इसके ऊपर मैं अभी ऐड कर रही हूँ maida. maida थोड़ा सा डस्ट करने के बाद हम इसको अच्छे से दबा के रोल करेंगे। देन हम इसको साइड में जो दोनों साइड है, इसको हम कट कर लेंगे। साइड को कट करके भी आप दोबारा से बना सकते हैं या फिर ऐसे ही छान के खा सकते हैं। तो साइड दोनों साइड मैंने यहाँ पे कट कर लिया हुआ है। अभी हम इसको शेप के अनुसार कट करेंगे। थोड़ा सा हाथ में प्रेस कर लूँगी ताकि ये जो अंदर वाला लेयर है, ये अच्छे से एक दूसरे के साथ मिक्स मिक्स हो जाए। और अभी हम इसको ऐसे कट कर लेंगे। सेम प्रोसेस में आपको सारा जो है बनाना है। मैंने यहाँ पे पाँच रोटी का बनाया था, आप इसमें दस या पंद्रह रोटी भी बना सकते हैं। जितना आप रोटी ऊपर के ऊपर देंगे, आपका जो लेयर है बहुत ही अच्छा से आएगा और थोड़ा सा मोटा बनेगा, खजा जो है बहुत ही मोटा बनेगा। अभी सेम प्रोसेस में मैंने सारा जो बनाया हुआ है रोटी, उसी प्रोसेस में मैंने यहाँ पे करा हुआ है। अब देखिए कितना अच्छे से लेयर दिख रहा है और जब हम इसको छानेंगे ना, इसका लेयर और भी अच्छा आएगा। अभी मैं दिखा रही हूँ, देखिए कितना अच्छा से लेयर हुआ है इसका। तो अभी चलते हैं इसको बेलने के लिए। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा maida डस्ट करा हुआ है और इसको ऊपर के साइड रख के ऐसे हाथ के जो पिछले भाग से, पिछले भाग में ऐसे ही हाथ में दबा लेंगे और थोड़ा सा maida डस्ट करके इसको हल्के हाथ से बेलेंगे। ज़्यादा ज़ोर से नहीं बेलना है, बस हल्के हाथ से बेलेंगे और सारे जो सारे हैं हम ऐसे सेम प्रोसेस में कर लेंगे। जिस साइड में लेयर है उसी साइड से आप मत बेलिएगा, जो ऊपर वाला नॉर्मल वाला पार्ट रहता है ना उसके ऊपर, उससे उससे ही बेलिएगा। अभी सारा बन के रेडी हो गया है। यहाँ पे मैंने तेल को गर्म कर लिया हुआ है और इसमें ज़्यादा गर्म नहीं हुआ है, बस हल्का गर्म हुआ था। तो अभी मैं इसको फ्लेम को एकदम लो कर लूँगी और यहाँ पे सारा जो हम बना के रखे थे ना खजा को इसमें ऐड करेंगे। और एकदम देखिए नीचे से जैसे डालते हैं पहले नीचे रहता है, फिर उसके बाद धीरे धीरे करके ऊपर आता है, यानी कि आपको पूरे प्रोसेस में ऐसे ही करना है। अगर आप हाई फ्लेम में करते हैं तो ये तो बहुत ही आसानी से कुक हो जाएगा, लेकिन अंदर से कच्चा रह जाएगा और बाद में दो से तीन घंटे के के बाद ये एकदम से नरम हो जाएगा। तो इसको लो टू मीडियम फ्लेम में ही आपको फ्राई करना है। और अभी देखिए कितना जैसे लेयर आ रहा है ना, हम कितना पतला पतला बेले थे, फिर भी जब भी हम इसको तेल में डालते हैं ये ऐसे ही लेयर हो जाता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट करिए एंड अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। और साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए। अभी देखिए कलर जो है चेंज हो गया है और इसको आप ध्यान से लो हीट पे ही कुक करेंगे। थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन बहुत ही अच्छे से देखिए कितना अच्छे से लेयर बना है। अभी सारा जो सारा है हम ऐसे निकाल लेंगे।
और सेम प्रोसेस में जितना भी हम बनाए हैं ना, सेम प्रोसेस में ही हम इसको बनाएंगे। आप हाई फ्लेम पे बिल्कुल मत बनाइएगा, अगर बनाते हैं हाई फ्लेम पे तो आपका खजा जो है पाँच से दस मिनट यानी कि पाँच से दस मिनट जब सीरे में डालेंगे तभी ये उसके बाद ये नरम हो जाएगा। और सेम प्रोसेस में मेरे सारा जो खजा है ये बन के रेडी हो गया है। अभी हम इसको अच्छे से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, गरम गरम नहीं करना है, बस इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। फिर ठंडा होने के बाद मैंने यहाँ पे सारा बन के रेडी हो गया है। और यहाँ पे चाशनी भी मैंने लिया हुआ है, तो चाशनी जो है थोड़ा सा गर्म करिएगा, ज़्यादा गर्म नहीं, बस ल्यूक वार्म रखिएगा। और ये ठंडा वाला खजा को ऐसे ही थोड़ा सा डुबाएगा इसके अंदर, तुरंत ही निकाल दीजिएगा। अगर आप ज़्यादा देर इसको डुबा के रखते हैं ना तो ये पूरा चाशनी बहुत सारा हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा मीठा लगता है। इसलिए ये मीठा है, इस, इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड करा हुआ था नमक। नमक से स्वाद आपका बहुत ही टेस्ट आता है और ये मीठे को थोड़ा सा बैलेंस कर लेता है। तो ये एकदम टिप्स भी समझ सकते हैं आप, जब भी कोई मीठा बनाते हैं थोड़ा सा नमक ऐड कर दीजिए ताकि आपका जो मीठा है थोड़ा सा बैलेंस हो जाएगा और ज़्यादा मीठा नहीं लगेगा। और यहाँ पे मेरे सारा जो है बन के रेडी हो गया है और ये मैं स्टेनर में रख दिया हुआ है ताकि सारा जो एक्स्ट्रा वाला सीरा है ये निकल जाएगा। और यहाँ पे मेरे सारे खजा बन के रेडी हो गया है, है ना, बहुत ही आसानी से और कितना अच्छे से लेयर आ रहा है आप देखिए। ये बहुत ही इजी रेसिपी, आप इसको घर में ज़रूर ट्राई करिए। मुझे कमेंट करके बताइए आपको ये कैसा लगा। और आप इसको एयर टाइट कंटेनर में जब ये ठंडा हो जाएगा आप स्टोर करके छः सात दिन तक रख सकते हैं। और जब खास्ता बनाते हैं तो तेल थोड़ा ज़्यादा दीजिएगा ताकि ये ज़्यादा देर तक क्रिस्पी रहे। तो ये था मेरा आज का रेसिपी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।